हाँ जी, गुड इवनिंग। डेरिवेटिव में अमेंडमेंट है, यस सर। और जो डेरिवेटिव्स में अमेंडमेंट्स है, अगर मैं कहूँ न्यूमेरिकल क्वेश्चंस तीन हैं, वह है रियल ऑप्शंस में, जो मैं डिस्कस कर चुका हूँ रियल ऑप्शंस से बहुत अच्छे से। इसके अलावा डेरिवेटिव्स में आ, सर रियल ऑप्शन के अलावा भी तो बहुत कुछ है। हाँ जी बहुत कुछ है, और सर आने की पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा है, पर वो न्यूमेरिकल नहीं है, इसलिए उसको मैं थियरी में कवर कर रहा हूँ, वो यहाँ कवर हो रहा है। इट मीन्स यहाँ जो थियरी कवर कर रहा हूँ वो न्यू थियरी रहेगी। सर इसके अलावा डेरिवेटिव की बाकी थियरी वो ऑलरेडी मैं चैप्टर के साथ डिस्कशन कर चुका हूँ कि क्या होता है शॉर्ट सेलिंग, क्या होता है आर्बिट्रेजर, क्या होता है future, forward, commodity market, option, Greeks क्या होता है, डेल्टा, डेल्टा याद है, डेल्टा, गामा, थीटा, वेगा, ये सब डिस्कशन हो चुका है। इसका मतलब सर यहाँ, यहाँ सिर्फ न्यू थियरी और थियरी डेरिवेटिव्स में कम नहीं है भाई, बहुत ज़्यादा है। अब सवाल है सर कितना टाइम लगेगा? अ, पहली बात यार देखो, समझना है तो फिर टाइम ज़्यादा चाहिए। अगर मैं इसी टॉपिक को आपको दो घंटे तक पढ़ाऊँ तो एफिशिएंसी नहीं है। कोशिश करूँगा कि कम शब्दों में समझाने की, और हमारा टारगेट भी खत्म हो जाए। ओके, तो कौन-कौन सी ऐसी थियरी है जो हमको डेरिवेटिव में करनी चाहिए, और ये थियरी आपके पास दिख रही है, एग्जॉटिक ऑप्शन है, सीडीओ एंड सीडी मतलब वही क्रेडिट डिफॉल्ट स्वैप वगैरह है। ओके सर ठीक है, मतलब क्रेडिट डेरिवेटिव के ये दो पार्ट दिए रखा, सीडीओ और सीडीएस। सर ये समझाओगे कि हाँ, पर वन बाई वन ना यार पहले। फिर ये सिंपल है, वेदर डेरिवेटिव्स कुछ नहीं है, इलेक्ट्रिसिटीज डेरिवेटिव ये भी कुछ नहीं है, और डेरिवेटिव मिसहैप्स एंड लाइसेंस, तो ये चीज, ये थियरी आई हुई है डेरिवेटिव्स में नहीं हो। इसके अलावा रियल ऑप्शन है, रियल ऑप्शन में ऑलरेडी, और रियल ऑप्शन में न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, तो वो डिस्कशन हो चुका है। तो आज क्या पढ़ेंगे सर? आज सभी चीज एक साथ पढ़ लेते, खत्म करते हैं। अच्छा, पर मैं जो बात करूंगा जिसमें टाइम ज्यादा लगेगा वो इन दो टॉपिक में टाइम ज्यादा लगेगा। तो सबसे पहले डिस्कशन हो रहा है exotic option. Sir exotic option क्या है आखिर? कुछ नहीं, अजीब अजीब सी बातें। अब समझना।
समझोगे बेटे, कुछ नहीं है, बिल्कुल सिंपल है। एग्जॉटिक ऑप्शन, सबसे पहले ये डिस्कशन। सारी थियरी ऐसी है कि बिना मेरे भी काम हो सकता था अगर खुद से पढ़ते तो। लेकिन एक बात है यार, खुद से पढ़ोगे तो टाइम लगेगा, और क्योंकि मैंने पढ़ा है तो थोड़ा सा, और उ-, मैंने जो पढ़ा है उसमें से जो कीवर्ड्स लेके मैं आपको समझा दूं तो टाइम कम लगेगा, इसलिए ये लेक्चर आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो पहला डिस्कशन हो रहा है एग्जॉटिक ऑप्शंस का। ओके, समझने की कोशिश करना, बेस बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। यस, कम से कम शब्दों में खत्म करूंगा बात को। सर एक होता है कॉल ऑप्शन, हाँ, एक होता है put option, call option, put option. Call option कब खरीदते सर? ऑप्शन थोड़ा बहुत याद करना पड़ेगा कि हाँ उसके बिना होगा नहीं। ओके सर, तो सर देखो ना, एक होता है कॉल ऑप्शन, बिल्कुल कॉल, और सर एक होता है पुट। कॉल ऑप्शन कब एक्सरसाइज होता है सर? जब प्राइस बढ़ता है तो हम कॉल ऑप्शन खरीदने का सोचते हैं, और जब प्राइस हमको ऐसा लग रहा है कि कम होने वाला है तो हम पुट ऑप्शन खरीदने का। सिंपल है सर, सिंपल है। और सपोज कॉल ऑप्शन का एक्सरसाइज प्राइस है 500 या 510 ले लेते हैं, 510, और हमने कॉल ऑप्शन खरीदा है, और ठीक 3 महीने बाद शेयर का प्राइस हो गया 550, तो सर ऑप्शन एक्सरसाइज कर लेते थे। थोड़ा स्पीड से समझाऊंगा, ये आपको आता है। यस सर, 40 रुपए हमको मिल जाता था, प्राइस बढ़ेगा तो मिलता था, और प्राइस कम हो गया तो ऑप्शन लैप्स हो जाता था। पुट का ऑप्शन क्या होता था सर? पुट ऑप्शन में भी हम देखते थे प्राइस गिरेगा तो, और सर एक्सरसाइज प्राइस इसका भी 510 ले लेते थे, प्राइस गिरेगा तो ऑप्शन एक्सरसाइज कर लेंगे। और सर अगर मान लो प्राइस हो गया, अ, 400 रुपए हो गया तो ऑप्शन एक्सरसाइज होगा और हमको पे ऑफ मिल जाएगा। बदले में हमें शुरू में क्या देना होता? प्रीमियम। सर अगर हमने डेरिवेटिव मत नहीं पढ़ा है तो मत देखो फिर इस लेक्चर को देखो ही मत। आपने डेरिवेटिव पढ़ा होना चाहिए और आपको कॉल ऑप्शन पुट ऑप्शन पता होना चाहिए कि कॉल ऑप्शन कब एक्सरसाइज होता है, जब प्राइस बढ़ता है, और पुट ऑप्शन जब प्राइस गिरता है। ऑप्शन खरीदते तो हमको प्रीमियम देना होता है। यहां तक कोई दिक्कत है कि नहीं? इसके अलावा भी ऑप्शन होते थे। यस सर, कौन कौन सी ऑप्शन? एक होता था अमेरिकन ऑप्शन, एक होता था यूरोपियन ऑप्शन, याद है? हाँ सर, यूरोपियन ऑप्शन क्या होता था? ये सब पढ़ाया हूं भाइयों, प्लीज ये मत बोलना कि ये भी नहीं मालूम, मैं कुछ नहीं कर सकता। सर यूरोपियन ऑप्शन कभी भी लास्ट में एक्सरसाइज होता था, yes, on maturity, only on maturity. और अमेरिकन ऑप्शन सर बीच में कभी भी जब हमारा दिल करेगा तब हम एक्सरसाइज कर सकते थे, वो होता था अमेरिकन ऑप्शन।
तो देखा जाए सर चार चीजें हमको समझ में आई, call option, put option, American option, European option. इसमें मैं कोई भी चर्चा नहीं करूँगा। अब यार सुनो, अब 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 ध्यान से समझना सर, तो ये ठीक है, ये जितने भी ऑप्शन आपने पढ़े ना, इसको बोलते थे प्लेन वनीला ऑप्शन, मतलब सिंपल, इसमें कोई कॉम्प्लेक्सिटी नहीं है, बिल्कुल सिंपल है। सर ऑप्शन तो दिक-, अ, मु-, मुश्किल है बेटे, नहीं अगर मैं कहूँ इन ऑप्शन ये बिल्कुल सिंपल है, ट्रेडिशनल जो चल रहा है, कॉल पुट अमेरिकन यूरोपियन, ठीक है। अब यार लोगों के दिमाग में अलग-अलग बातें आ सकती है, कैसी अलग-अलग बातें, ऐसी बातें आ सकती कि सुनो स्टॉक एक्सचेंज, अब ध्यान से समझना, सुनो ना स्टॉक एक्सचेंज, अब देखो बेटे ये कौन है सर, ये है राम। अब समझाने की कोशिश कर रहा हूं, समझाने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक से समझ। राम कहता है कि सुनो ना, बोले हाँ बोलो दिक्कत क्या है, बोले दिक्कत है कि मैं ऑप्शन खरीदना चाहता हूँ, एक्सरसाइज प्राइस क्या है, बोले एक्सरसाइज प्राइस ले लो, चलो एक्सरसाइज प्राइस पाँच सौ दस रुपये, बोले खरीद लो, बोले पीरियड कितना है, बोले पीरियड है थ्री, थ्री मंथ्स, पीरियड है थ्री मंथ। और मैं गया स्टॉक एक्सचेंज के पास, मैंने कहा मुझे स्टॉक एक्सचेंज ऑप्शन खरीदना है थ्री मंथ वाला, तो स्टॉक एक्सचेंज कहता है ठीक है कोई दिक्कत नहीं, आप थ्री मंथ वाला खरीद सकते हो, ये है थ्री मंथ, थ्री मंथ वाला ऑप्शन, ठीक है ओके सर। अब थ्री मंथ वाला है तो स्टॉक एक्सचेंज पर एक्सरसाइज प्राइस कितना, बोले पाँच सौ दस, बोले ठीक है, कॉल खरीदना है कि पुट खरीदना, ये तो बताओ ना यार। तो स्टॉक एक्सचेंज पूछ रहा है राम से कि सुनो ना भाई राम, कॉल ऑप्शन खरीदना है कि पुट ऑप्शन खरीदना है। अब राम ये कह रहा है कि सुनो ये मैं दो महीने बाद डिसाइड करूँगा कि कॉल खरीदना है कि पुट खरीदना है। जो शेयर का प्राइस अगर बढ़ने वाला रहेगा ना तो मैं कॉल ऑप्शन खरीद लूँगा, अगर शेयर का प्राइस कम होने वाला रहेगा तो मैं पुट खरीद लूँगा। दिमाग खराब है राम का, मतलब यार कुछ भी बोले अभी डिसाइड करो, अभी ऑप्शन खरीदना, बोले हाँ ऑप्शन तो अभी ही खरीदना है, लेकिन कॉल है कि पुट है, और एक्सरसाइज प्राइस भी अभी बता देते हैं, लेकिन कॉल है कि पुट है हम थोड़ा सा समय व्यतीत हो जाने के बाद, कुछ समय बाद बताएँगे कि कॉल है कि पुट है। यार ये तो अली अजीब सा तरीका है यार, बोले बाद में बताएँगे, बाद में कैसे बताओगे यार, अभी बताओ। बोले अभी नहीं, ऐसा कुछ है कि आपके पास स्टॉक एक्सचेंज बोला आपके पास है कि कुछ ऐसा जिसमें हम कॉल या पुट अभी डिसाइड नहीं करेंगे, एक समय बाद जब हमें एहसास हो जाएगा कि हाँ यार बढ़ रहा है प्राइस तो हम कॉल खरीद लेंगे, जब ऐसा लगेगा कि प्राइस कम होने वाला है तो पुट खरीद लेंगे। ऐसा कोई ऑप्शन है कि आपके पास? स्टॉक एक्सचेंज बोलता भाग जाओ यहाँ से, भाग जाओ, दिखना मत। बोले कुछ भी अपने मन से कुछ भी कर रहे हो यार, ऐसा कोई, ये तो कस्टमाइज्ड हो गया, मतलब आपका दिल किया तो ये, आपका दिल किया तो वो, ऐसे नहीं चलेगा।
तो फिर स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू तो ये काम हो नहीं सकता। हाँ, किसी दूसरी पार्टी से आप ये बात बोलो और दूसरी पार्टी तो ये, हालांकि इसके लिए प्रीमियम ज्यादा लगेगा, अगर आप कॉल खरीदते तो अलग, अगर इंडिविजुअल पुट खरीदते तो अलग, लेकिन यहां डिसाइड करने वाले हो, मतलब इसके पास तो और भी चॉइस हो गया, तो फिर, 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 फिर प्रीमियम ज्यादा लगेगा। हालांकि ऐसा हो सकता है, this is customised, over the counter हो सकता है, ये कभी भी स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू नहीं हो सकता, एक्सचेंज ट्रेडेड नहीं हो सकता। हालांकि नॉर्मल जो ऑप्शन जो पढ़ रखे थे इससे पहले वो एक्सचेंज ट्रेडेड भी हो सकते थे, ओवर द काउंटर भी हो सकते थे, लेकिन ये वाला ऑप्शन जिसमें अजीब अजीब सी चीजें वो बोल रहा है राम, वो कभी भी ओवर द काउंटर ही होगा, वो एक्सचेंज ट्रेडेड हो ही नहीं सकता। यहां तक बात समझ में आती है? तो सर एग्जॉटिक ऑप्शन का मतलब होता है ऐसे ऑप्शंस जो जनरली ट्रेड नहीं होते, जो स्टॉक एक्सचेंज में तो ट्रेड होते ही नहीं है और जिसमें कुछ यूनिक फीचर होते हैं। यस, ये थोड़े से कॉम्प्लेक्स होते हैं, मुश्किल होते हैं, समझना मुश्किल है। सर क्या समझना मुश्किल है? तो अभी धीरे धीरे समझ में आएगा। और भी बहुत सारे सर, और भी कुछ हो सकता, हाँ और भी कुछ हो सकता, बहुत सारे टाइप्स के होते हैं वो टाइप्स, क्योंकि मैं अभी यहाँ डिस्कस करूंगा तो और दिक्कत हो जाएगी, तो धीरे धीरे बात करें क्या। तो एग्जॉटिक ऑप्शंस क्या है सर? डिफरेंट है प्लेन वेनिला ऑप्शंस। सर ये प्लेन वेनिला ऑप्शंस है क्या? Plain vanilla options sir, plain vanilla options का मतलब जो ऑप्शंस हमने पढ़े बिल्कुल सिंपल है, अच्छा जेनरिक, और ये, ये अलग है भाई, अच्छा, और ये अमेरिकन और यूरोपियन ऑप्शन का हाइब्रिड फॉर्म है। मतलब सर देखो ना यार, अ, यूरोपियन तो लास्ट में एक्सरसाइज होगा, अमेरिकन बीच में कभी भी एक्सरसाइज हो सकता, तो ये हाइब्रिड कैसे बोल रहे हो वो समझाऊंगा, अभी टाइप से आएगा तो समझ में आएगा। और सर जो पे ऑफ है वो अलग हो सकता है। सर पे ऑफ कैसे अलग हो सकता है? प्राइस बढ़ेगा तो कॉल ऑप्शन को पे ऑफ मिलेगा, प्राइस कम होगा तो लैप्स हो जाएगा, उसमें भी अलग हो सकता है। कॉम्प्लेक्स है। और एक तो अगर अभी यहां आपको क्या समझ में आया सर? कुछ नहीं, ये सिंपल जो ऑप्शन है उससे अलग होते हैं, ठीक है सर, और, और, और कॉम्प्लेक्स होते हैं, ठीक है, और सर ये ओवर द काउंटर ट्रेड होते हैं, बिल्कुल ये दो तीन चीज तो हमको समझ में आ गई, ठीक है। ओके, अब पढ़ने जा रहे हैं टाइप्स, वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, प्लीज इसको याद करना पड़ेगा, मतलब समझा, मैं पूरी कोशिश करूंगा समझाने की, ठीक है। तो हम स्टार्ट कर रहे हैं टाइप्स। तो चलो पहला टाइप देखें। यस, तो दिख रहा है barrier option, chooser option, compound option. Sir ये क्या चीज है? समझा रहा हूं, समझा रहा हूं, टेंशन मत।
सर ये चार्ट अजीब सा दिख रहा है, बिना समझाए समझ में आएगा ना, ठीक से सुनना, मैं बात कर रहा हूँ बैरियर ऑप्शंस की। सर बैरियर ऑप्शंस में होता क्या है समझा रहा हूँ। मान लो एक्सरसाइज प्राइस है 510 और ऑप्शन है कॉल, इसका मतलब क्या होता है सर? इसका मतलब जनरली होता है कॉल ऑप्शन एक्सरसाइज होगा अगर शेयर का प्राइस, और पीरियड है 3 मंथ, अगर शेयर का प्राइस 3 महीने में 510 से ऊपर जाएगा तो कॉल ऑप्शन एक्सरसाइज हो जाएगा, दैट्स इट। लेकिन ना इस ऑप्शन के साथ और एक कंडीशन जोड़ दिया गया। बेटे सुनना, कंडीशन क्या है, एक प्राइस दे दिया गया, एक फिक्स प्राइस 550, ओके, और मैं हूं सामने वाला पार्टी, मैं अपने आप को स्टॉक एक्सचेंज बोल देता हूं, हालांकि स्टॉक एक्सचेंज एक्सचेंज ट्रेडेड नहीं होता, मैं स्टॉक एक्सचेंज हूं और मैं आपसे बोल रहा हूं कि देखो ऐसा है जी कि ये कॉल ऑप्शन तभी एक्टिवेट होगा जब शेयर का प्राइस इन 3 महीने से पहले कभी भी अगर 550 से ऊपर जाएगा तो एक्टिवेट होगा और तभी आपको पे ऑफ मिलेगा। और अगर किसी पिछले 3 महीने में किसी भी कारण से अगर 550 से ऊपर नहीं गया तो आपको कुछ नहीं मिलेगा। मतलब, मतलब सर समझाओ समझाओ समझा रहा हूँ। शेयर का प्राइस कितना होना चाहिए? एक्सरसाइज प्राइस है 510, 5100 से ऊपर जाएगा तभी एक्सरसाइज होगा। यहां तक तो बात समझ में आती है। और एक प्राइस मैंने बोला 550, इससे ऊपर जाएगा तो एक्टिवेट होगा। सपोज आज शेयर का प्राइस है 500, इसको मैं एस जीरो बोल सकता हूं। 3 महीने और मैंने इस टाइप का ऑप्शन खरीदा जिसका नाम क्या है, बैरियर ऑप्शन। कौन सा ऑप्शन खरीदा? Call option. एक्सरसाइज प्राइस कितना? 510। ठीक है सर। सर अगर शेयर का प्राइस 500 से ऊपर गया ही नहीं, 450 हुआ तो ऑप्शन लैप्स हो जाए। ठीक है, ये तो नॉर्मल हो गया, ये तो हमको पता है। अगर शेयर का प्राइस, ये ब्लैक वाला देखना, ओके सर ब्लैक वाला, अगर शेयर का प्राइस सर 530 होता, ध्यान से देखना ब्लैक वाला, ये ब्लैक वाला जो डायग्राम दिख रहा है ये कभी भी 550 से ऊपर नहीं गया, 550 से ऊपर नहीं गया तो ऑप्शन लैप्स हो जाएगा। हालांकि नॉर्मल, अ, प्लेन वनीला ऑप्शन या जो सिंपल ऑप्शन था उसमें तो 510 से ऊपर जाता तो ऑप्शन एक्सरसाइज हो जाता, हमको 20 रुपए पे ऑफ मिल जाता, लेकिन नहीं, क्योंकि ये किसी भी 3 महीने से पहले कभी भी पाँच सौ फाइव फाइव जीरो से ऊपर नहीं गया, इसलिए ऑप्शन लैप्स हो जाए।
अच्छा सर ये बात है, हाँ इट मीन्स एक्टिवेट कब होगा? जब 550 से ऊपर जाएगा। सर ग्रीन वाला देखते हैं, ग्रीन वाला बीच में यार ये हो गया एक्टिवेटेड, 550 से ऊपर गया तो ऑप्शन एक्टिवेट हो गया। अब भाई हमको पे ऑफ मिलेगा, पर पे ऑफ भी तभी मिलेगा पर जब लास्ट में 510 से ऊपर जाएगा। हे भगवान, ओके ओके सर ये ग्रीन वाला एक्टिवेट हो गया और शेयर का प्राइस 520 हो गया 3 महीने बाद, क्या इस पे मुझे पे ऑफ मिलेगा? यस यस यस। क्यों? क्योंकि बीच में क्रॉस कर गया था 550 को, इसलिए क्योंकि ये 520 है तो मुझे 510 से ऊपर है तो 10 रुपए पे ऑफ मिल जाएगा। अच्छा मतलब सर एक्टिवेट होना जरूरी है? यस। अब ये रेड वाला देखना सर, रेड वाला जो है यहाँ एक्टिवेट हो गया, मतलब अब मुझे मालूम है पे ऑफ मिलेगा, और 570 हो गया तो मुझे डिफरेंस मिल जाएगा, 510 माइनस 570, 60 रुपए पे ऑफ मिल जाएगा। मेरे ख्याल से बात समझ में आ गई है। ये कॉल ऑप्शन कब एक्टिवेट होगा? सब 550 से ऊपर जाएगा। सर भगवान ना करे, एक और हम डायग्राम आपके मन में तो आता होगा कि मैं क्या ये कह रहा हूं कि 550 से ऊपर जाएगा तो पे ऑफ मिलेगा? नहीं, मैंने ये नहीं कहा। 550 से ऊपर जाएगा तो एक्टिवेट हो जाएगा। अच्छा सर मान लो, मान लो और एक ले लेते हैं, ये लिखो सर, ये एक्टिवेट हुआ, हाँ यहाँ एक्टिवेट हो गया, और फिर लास्ट में यहाँ, तो क्या पे ऑफ मिलेगा? जीरो। पे ऑफ तो तभी मिलेगा जब 510 से ऊपर जाएगा, लेकिन एक्टिवेट कब होगा? जब 550 से ऊपर जाएगा। दिस इज बैरियर ऑप्शंस, एक बैरियर लगा दिया गया, इससे ऊपर जाएगा तभी आपको पे ऑफ मिलेगा, और मिलेगा कितना? 510 और ऊपर जो भी प्राइस होगा वो। This is barrier options. Sir इसको लिखेंगे कैसे? लैंग्वेज में, अ, जो आईसीएआई है उसका भी लैंग्वेज दिया हुआ हूँ, पर उसका मैंने कीवर्ड्स निकाला हूँ। तो देखो बैरियर ऑप्शन में लिखा है becomes activated only price reaches a certain price. अगर एक सर्टन प्राइस से ऊपर जाएगा तो ये ऑप्शन एक्टिवेट हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद जैसा हमारा हो रहा था यूरोपियन ऑप्शन में वैसे। ओके सर, आईसीएआई का लैंग्वेज वो मैं आपको दे देता हूँ, इसी जो मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड कर रहा हूँ इसी के लास्ट में शायद मैंने आईसीएआई का राइट अप दे रखा हूँ, वो आप पढ़ लोगे, मुझे नहीं लगता। सर दिया हुआ है ना आपने? हाँ दिया हुआ है, पता नहीं आपको दिख रहा होगा कि नहीं। अगर देखोगे तो मैं किसकी बात कर रहा हूँ, मैं कर रहा हूँ बैरियर ऑप्शंस की। दिख रहा है? It is similar to plain vanilla call and put option. Unique feature of this option is that contract will become activated only if the price of underlying asset reaches a certain price during a predetermined period.
ओके, मैं पूरा आपको ऐसे ही रटवा नहीं सकता, मैं ऐसे ही समझा सकता हूँ, ठीक है जी। अब मैं ये नहीं पढ़ूँगा, इसी का कीवर्ड्स मैंने उधर लिखा है, हालाँकि ये पीडीएफ मैं आपको दे दे रहा हूँ। ओके, तो भाई बैरियर ऑप्शन क्या है? कुछ नहीं है सर, एक सर्टन लेवल से ऊपर जाएगा तो एक्टिवेट हो जाएगा, दैट्स इट। ओके, तो बैरियर ऑप्शन मेरे ख्याल से कुछ है नहीं सर। ऐसी एक कौन सा ऑप्शन है? चूसर ऑप्शन। सर इसका मतलब, इसका मतलब मैं जो आपको स्टार्ट कर रहा था ना एग्जोटिक ऑप्शन, तभी समझा दिया था कि सर ऑप्शन कौन सा है, कॉल, एक्सरसाइज कॉल या पुट, ये नहीं है, ये पता नहीं है, ये चूज करेंगे। एक्सरसाइज प्राइस 510 है और पीरियड कितना है, 3 मंथ। और एक हमें और एक कंडीशन दे रखी है कि सर वो वाला जो बैरियर ऑप्शन है वो खरीदेगा कोई क्यों, प्रीमियम कम लगेगा, ठीक है। ये सब लिखा नहीं है पर सोचो ना यार, खुद से सोचोगे बात समझ में आए। अब बात कर रहे हैं चूसर ऑप्शन की। सर इसमें होता क्या है, इसमें होता है कि मैं स्टॉक एक्सचेंज से बोलूंगा कि देखो जी कॉल या पुट अभी डिसाइड नहीं करूंगा, कॉल और पुट एक सर्टन पीरियड के बाद डिसाइड करूंगा। वैसे तो टोटल पीरियड कितना है, 3 मंथ, पर डिसाइड करूंगा मैं 2 महीने बाद, मन से लिखा 2 महीने बाद। एक्सरसाइज प्राइस 510 है, ठीक है। अब देखूंगा कि क्या यहां प्राइस क्या हो जाता, अगर प्राइस वाकई बढ़ गया तो मैं कहूंगा हाँ जी अब ये मेरा कॉल ऑप्शन है, अब मेरा ये कॉल ऑप्शन है, प्राइस बढ़ना चाहिए और बढ़ गया तो अब ये मेरा कॉल ऑप्शन, अब मैं चूज कर रहा हूं कॉल ऑप्शन। अगर प्राइस कम हो गया तो अब मैं चूज कर रहा हूं पुट ऑप्शन। वाह, तो डिसाइड कब करना है, बाद में करना। सब प्रीमियम, प्रीमियम ज्यादा लगेगा, सिंपल सी बात है। ओके, इसको क्या बोला जाता है, यहां चॉइस है आपकी, चाहो तो आप कॉल सेलेक्ट कर लो या तो पुट सेलेक्ट कर लो, आपकी मर्जी। कॉल कब सेलेक्ट करोगे, पुट कब सेलेक्ट करोगे, या आप अच्छे प्राइस ज्यादा हुआ तो कॉल सेलेक्ट कर लेंगे, प्राइस कम हुआ तो पुट सेलेक्ट कर लेंगे। ओके, यही बात लिखी हुई है, एक बार पढ़ा दूं। राइट है किसके पास, ऑप्शन बायर के पास, आफ्टर अ स्पेसिफाइड पीरियड, मैंने 2 माह बोला, ठीक है। Whether option is call और पुट। अच्छा, तो ऑप्शन बायर के पास, लैंग्वेज आप लिख लोगे, मुझे नहीं। तो 2 बताया मैंने, एक बैरियर ऑप्शन और दूसरा कौन सा, चूसर ऑप्शन, ठीक है सर। और एक कौन सा ऑप्शन सर, ये डायग्राम बनाए क्या, वो मैं आपको दे दूंगा, अब सुनना ध्यान से। सर कंपाउंड ऑप्शन, ये क्या है सर कंपाउंड ऑप्शन, सुनना का ध्यान। अगर हमें ऐसा लग रहा है कि शेयर का प्राइस बढ़ने वाला है तो हम कौन सा ऑप्शन खरीदते हैं सर, कॉल। और ऐसा लग रहा है कि प्राइस कम होने वाला है तो पुट ऑप्शन, ठीक है।
और हम शेयर ना खरीद के कॉल ऑप्शन खरीद लेते, क्योंकि हमको लग रहा प्राइस बढ़ने वाला, एक्सरसाइज प्राइस है 510, तो बदले में प्रीमियम तो देना पड़ेगा और प्राइस बढ़ेगा, इसलिए कौन सा ऑप्शन खरीद रहा है राम? Call option. प्रीमियम कितना देना पड़ेगा? चालीस रुपए। पीरियड कितना है? तीन महीने। अब सुनना ध्यान से सर, प्राइस बढ़ेगा इसलिए हमने कॉल ऑप्शन खरीदा जी। टोटल पीरियड कितना है सर? टोटल पीरियड है तीन महीने। अगले ही दिन शेयर का प्राइस बढ़ गया, हे भगवान, शेयर का प्राइस 500 से ज्यादा हो गया, वाह मजा आ गया। शेयर का प्राइस जैसे ही 500 से ज्यादा होता है, अगर कोई मुझसे वो रिसिप्ट मांगने आया, कौन सा वो चालीस रुपए वाला, याद है ना यार, मैंने आप समझाया था, पता नहीं आपको याद है कि नहीं, पर फिर भी ये मैंने रिसिप्ट खरीदा, कितने का खरीदा सर? चालीस रुपए का खरीदा है, और मेरे पास इस रिसिप्ट लॉटरी की टिकट है ये, और जैसे ही मैच्योरिटी होगी और प्राइस बढ़ेगा तो मेरा लॉटरी मुझे ज्यादा पैसे मिलेंगे। यहाँ तक बात ठीक है? यस सर। और मैंने कहा यार दो दिन हुआ और प्राइस बढ़ गया, और कोई मुझसे ये रिसिप्ट मांगने आएगा, ये लॉटरी की टिकट मांगने आएगा कि हम खरीदना चाहते हैं, तो खरीद लो भाई, लेकिन अब मैं चालीस का नहीं दूंगा, अब मैं ज्यादा का दूंगा। मेरी बात समझ रहे, ये जो ऑप्शन का वैल्यू है, ये जो प्रीमियम है, वो किस पर डिपेंड करता है सर? शेयर के प्राइस पर। शेयर का प्राइस बढ़ेगा तो ये प्रीमियम भी तो बढ़ेगा, यहां तक तो ठीक है सर, और ये ज्यादा का बिकेगा। ओके, अब यार मेरे मन में ये आया, मैं एक्चुअल में इस पे शर्त लगा रहा था। हाँ सर, क्यों ना इसी पे शर्त लगा ले, क्यों ना इसी पे शर्त लगा लिया जाए। अच्छा ये रिसिप्ट पे, ये लॉटरी की टिकट पे शर्त लगा रहा है, हाँ क्या मैं इस पे ऑप्शन खरीद सकता हूँ, कॉल ऑप्शन, और इस पे मैं कॉल ऑप्शन खरीदना चाहता हूं कि यार ये चालीस से बढ़ेगा तो चलो मुझे डिफरेंस मिल जाएगा। ओहो, और अगर ये चालीस से गिरेगा और मैं पुट खरीदता हूं तो मुझे डिफरेंस मिलेगा। इस बार मैं ऑप्शन शेयर पे नहीं खरीद रहा हूं, इस बार मैं ऑप्शन ऑप्शन पे खरीद रहा हूं। This is compounding, compound option. अच्छा सर, तो श्याम को लग रहा है कि ये चालीस रुपए जो है ना प्रीमियम बढ़ेगा फ्यूचर में, हालांकि बढ़ेगा क्योंकि शेयर का प्राइस बढ़, पर मैंने कहा यार इस पे शर्त लगाता हूं और मैं कॉल ऑप्शन खरीदना चाहता हूं। किस पे? ऑप्शन पे। मतलब सर जो है कंपाउंड ऑप्शन मतलब ऑप्शन ऑन ऑप्शन, यस। और सर बदले में क्या देना पड़ेगा? प्रीमियम। सर अब इस पे भी तो शर्त लगा सकते हो, वो बात की बात है। अभी हमको थोड़ी बहुत बात समझ में आ गई कंपाउंडिंग कंपाउंड ऑप्शन क्या होता है सर? Option on option. अच्छा सर अगर पढ़ोगे तो मेरे ख्याल से बात समझ में आ जाएगी। आ, किधर गया, कहाँ लिखा है? यहाँ लिखा कंपाउंड ऑप्शन। इसको स्प्लिट फीस फी भी बोलते हैं, स्प्लिट फी ऑप्शन, या इसको ऑप्शन ऑन ऑप्शन बोलते हैं। और अंडरलाइंग एसेट क्या हो जाएगा सर? ऑप्शन ही होगा। जब नॉर्मली जब ऑप्शन जब आप ऑप्शन खरीदते तो अंडरलाइंग एसेट होता है शेयर का प्राइस या कुछ भी, इस बार अंडरलाइंग एसेट हो जाएगा ऑप्शन। अच्छा।
टोटल कितना समझाया मैंने? तीन। बैरियर एक्टिवेटेड, जैसे बैरियर बोलूँगा तो एक्टिवेट, ठीक है सर। दूसरा कौन सा बोला आपने? चूसर, तो डिसाइड करना है कुछ समय बाद कि कॉल की पुट, शुरू से डिसाइड नहीं करना है। तीसरा मैंने क्या नाम दिया? कंपाउंड, कंपाउंड ऑप्शन, मतलब ऑप्शन ऑन ऑप्शन। अच्छा सर, ये तीन टोटल मिलाकर कितना दिया है आईसीएआई ने? नौ। पता नहीं, मुझे ऐसा लग रहा है कि इस पे थियरी आ सकती है। ये तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन तो आएगा ही आएगा। अब एमसीक्यूज कैसे आएंगे वो तो मैं नहीं जानता, मेरा काम है आपको जो आईसीएआई बहुत कुछ समझा सकता हूं, टाइम ही नहीं है भाई, ठीक है, ओके सर। इसके अलावा सर और क्या है सर? इसके अलावा है तीन और, look back option, Asian option और sir Bermuda option. Sir look back option क्या है देखते हैं। ऐसा है, फाइनल हो गया कि हम कौन सा ऑप्शन खरीद रहे हैं, कॉल ऑप्शन, मतलब सर प्राइस बढ़ेगा, हाँ प्राइस बढ़ेगा। टाइम कितना है? थ्री मंथ। और सर एक्सरसाइज प्राइस बोले वो हम अभी डिसाइड नहीं करेंगे। हे भगवान, ये कौन सा ऑप्शन है? Look back option. Exercise price अभी डिसाइड नहीं करेंगे, एक्सरसाइज प्राइस तो हम यहां डिसाइड करेंगे। वाह, हमारे पास सर, वाह, तो हम तो यहाँ तो एक्सरसाइज प्राइस सोच समझ के डिसाइड करेंगे। हाँ जी, सोच समझ के, पर ऐसा नहीं है कि मन से कुछ भी आप डिसाइड करोगे। बोले सुन लो सुन लो सुन लो, बोले टोटल पीरियड है तीन महीने, आज शेयर का प्राइस कितना है? फाइव हंड्रेड। ऐसा हो सकता है कि कभी शेयर का प्राइस ऊपर जाएगा, कभी शेयर का प्राइस नीचे जाएगा, हो सकता है, हो सकता है। और लास्ट में आके पाँच सौ तीस रुपए हो गया तीन महीने। अभी एक्सरसाइज प्राइस डिसाइड हुआ है कि अभी डिसाइड नहीं हुआ है? लुक बैक, तो हम अब पिछला देखेंगे। और पिछला, हालांकि ये तीस दिन का प्राइस बहुत कुछ, तीन महीने का प्राइस नाइन्टी प्राइस और कितना बहुत सारा प्राइस हो सकता है, नाइन्टी से कम कर देना हॉलीडे। और बोले इन सबका हम क्या निकालेंगे? एवरेज। अच्छा सर, इन सबका निकलेगा एवरेज। एवरेज नहीं, इसमें मैक्सिमम और मिनिमम है, इसलिए मैं भी यहाँ कंफ्यूज हो गया। एवरेज नहीं निकलेगा, मैक्सिमम और मिनिमम लिखेगा। रुक जाओ, ओके। अब ये डिसाइड करो कि आप इनमें से कोई भी एक ऑप्शंस, एक प्राइस डिसाइड कर सकते हो। स्टार्ट करते, सुनो सुनो, मैं एवरेज नहीं कर रहा हूँ, एवरेज किसी और में, ये तो लुक बैक ऑप्शन है, सुनना ध्यान से। मैं यहाँ पहुंच चुका हूँ तीन महीने बाद, ठीक है, मुझे मालूम है कौन सा ऑप्शन है, कॉल। अब बोले एक्सरसाइज प्राइस आप डिसाइड कर लो। हमने कहा कौन सा वाला प्राइस, बोले इसी में से पास्ट में जो प्राइस गया है किसी भी इसी एक प्राइस को आप, किसी भी एक प्राइस को आप एक्सरसाइज प्राइस डिसाइड कर सकते हो, वो आप पर छोड़ा हमने।
अब यार कॉल ऑप्शन है, प्राइस कितना हो गया 530। अब बताओ मुझे सबसे ज़्यादा फायदा कब होगा, और ये आपके पास एक्सरसाइज प्राइस है, इसी में से कोई एक एक्सरसाइज प्राइस मुझे यहाँ लिखना है। आराम से बताना मुझे कि कौन से कॉल ऑप्शन है, याद रखना प्राइस ये है, एक्सरसाइज प्राइस क्या रखूं कि सबसे ज़्यादा फायदा हो। सर 580 लैप्स हो जाएगा कॉल ऑप्शन एक्सरसाइज प्राइस, ये जो ये इससे जितना ज़्यादा होगा उतना मेरा फायदा होगा। सर एक्सरसाइज प्राइस हम अगर 510 रख ले तो रख सकते हैं, 20 का फायदा होगा। सर एक्सरसाइज 520 रखे तो ठीक है, 10 का फायदा होगा। सर एक्सरसाइज प्राइस 470 रखे तो ज़्यादा फायदा होगा। वाओ सर, तो एक्सरसाइज प्राइस हम 410 रख लेते हैं ना यार, 410 रखते सबसे ज्यादा फायदा होगा, मिनिमम, यस मिनिमम प्राइस रखेंगे। लुक बैक ऑप्शन क्या होता है सर? लुक बैक ऑप्शन में ये डिसाइड नहीं होता कि एक्सरसाइज प्राइस क्या रखना है। जब हम लास्ट में पहुंचेंगे तीन महीने बाद, सॉरी जब हम तीन महीने बाद पहुंचेंगे और वहां देखेंगे शेयर, हमारा कॉल ऑप्शन तो है शेयर का प्राइस, और फिर देखेंगे कि इन तीन महीने में सबसे कम प्राइस कौन सा, क्योंकि कॉल ऑप्शन है, और उस प्राइस को हम एक्सरसाइज प्राइस मान लेंगे। This is look back option, past देख। नॉर्मली ऑप्शन में क्या होता सर, एक्सरसाइज प्राइस आज ही डिसाइड करना होता था, इसमें आज डिसाइड नहीं करना, लास्ट में डिसाइड करना। डिपेंड करता है कि आपको किसमें सबसे ज्यादा फायदा हो। अगर कॉल ऑप्शन है तो मिनिमम जो भी प्राइस होगा उसको मैं एक्सरसाइज प्राइस मान लूंगा। अगर पुट ऑप्शन है तो जो मैक्सिमम प्राइस होगा उसको मैं एक्सरसाइज प्राइस मान लूंगा। मेरे ख्याल से इतना आप समझदार हो। ओके, तो choose a most favourable strike price depending on the minimum and maximum price. वो तो आप समझ गए हो कि मिनिमम कब, मैक्सिमम। मिनिमम प्राइस को एक्सरसाइज प्राइस कब मानेंगे? जब कॉल ऑप्शन। मैक्सिमम प्राइस को एक्सरसाइज प्राइस कब मानेंगे? जब पुट ऑप्शन। ठीक है, ये सर थोड़ा सा मुश्किल था। हाँ थोड़ा सा मुश्किल तो होना है यार। इसको कौन सा ऑप्शन बोल रहा हूँ? Look back option. मैं कंफ्यूज क्यों हुआ था? क्योंकि इसी टाइप का एक है एशियन ऑप्शन। ये भगवान, ये क्या है एशियन ऑप्शन? ये है एशियन ऑप्शन। तैयार हो? हाँ सर, इसमें क्लियरिटी के साथ लिखा नहीं है इंस्टीट्यूट ने। ठीक है सर, हम तैयार हैं।
एक्सरसाइज प्राइस है 510, तो 510 से ऊपर जाएगा तो एक्सरसाइज। ऑप्शन कौन सा है? कॉल। पीरियड कितना है? 3। सर स्टॉक प्राइस हो गया 510, तो हमको पे ऑफ मिलेगा? बोले नहीं। अब स्टॉक का प्राइस आप 530 नहीं मानोगे। हमने कहा यार अब क्या चक्कर? बोले अब इन सब का कर लीजिए एवरेज, जितना भी है सर, 3 महीने में इतनी ही प्राइस थोड़ी ना, बहुत ज्यादा हो सकते हैं, मैंने 4-5 प्राइस लिखा, इन सब का कर लेंगे एवरेज। ओके सर, इन सब का करेंगे एवरेज, और एवरेज आ गया, मन से लिख रहा हूं 517 रुपए। तो अब जो डिफरेंस मिलेगा ना वो मुझे 7 रुपए में पे ऑफ। मतलब सर पे ऑफ डिफरेंस हो सकता। नॉर्मल ऑप्शन में क्या होता सर, डिफरेंस 520 रुपए मिल जाता अगर यूरोपियन है तो। बोले इसमें ऐसा नहीं, इसमें इन सब का क्या किया जाएगा एवरेज, और वो आ गया 517। सर ये कंडीशन लिखी रहेगी कि हाँ जी ऑप्शंस में लिखी रहेगी, और डिफरेंस हमको मिल जाएगा। ओके, तो सर यहाँ चिंता नहीं है, अगर यहाँ प्राइस कम भी हो गया लास्ट में 400 भी हो गया तो भी दिक्कत नहीं, हमें तो एवरेज ही देखना पड़ेगा, ऑप्शन लैप्स होगा ये जरूरी नहीं। तो लुक बैक ऑप्शन और एशियन ऑप्शंस में दिक्कत हो सकती है। याद करें कौन कौन से ऑप्शन पढ़े थे सर। एक बैरियर ऑप्शन पढ़ा था जिसमें कीवर्ड्स रहेगा एक्टिवेट, ठीक है सर। उसके बाद चूसर ऑप्शन पढ़ा था जिसमें हमको डिसाइड करना था कि कॉल या पुट, आज नहीं कुछ समय बाद। एक होता था सर कंपाउंड ऑप्शन जिसमें ऑप्शन ऑन ऑप्शन होता था, बिल्कुल सही, ये कीवर्ड्स है। ओके, इसके बाद हमने क्या पढ़ा सर, इसके बाद लुक बैक ऑप्शन पढ़ा जिसमें एक्सरसाइज प्राइस पहले से डिसाइड नहीं होता, लास्ट में डिसाइड होता है। वो डिपेंड करता है कि कॉल है, है या पुट। अगर कॉल है तो मिनिमम प्राइस को हम एक्सरसाइज प्राइस मान लेंगे, अगर पुट है तो जो मैक्सिमम प्राइस है उसको एक्सरसाइज प्राइस मान लेंगे। एशियन ऑप्शन में क्या होता है, एशियन ऑप्शन में जब ऑप्शन एक्सरसाइज करते तो स्टॉक का प्राइस ये नहीं देखना होता, इन सब का एवरेज देखकर, this Asian option. Okay sir, इसके अलावा है बरमूडा ऑप्शन। सर ये क्या है बरमूडा ऑप्शन, कोशिश कर रहा हूँ जल्दी से जल्दी खत्म करूँ। सर बरमूडा ऑप्शन क्या चीज है सर, प्लीज समझा। दो टाइप के ऑप्शन होते हैं, एक अमेरिकन और एक होता है यूरोपियन। यूरोपियन ऑप्शन का क्या होता है सर, लास्ट में ही एक्सरसाइज होता है, ठीक है। अमेरिकन ऑप्शन का क्या होता है सर, बीच में कभी भी एक्सरसाइज कर सकते, कभी भी किसी भी दिन। बरमूडा ऑप्शन भी अमेरिकन ऑप्शन की ही तरह है लगभग, बोले लेकिन आप कभी भी नहीं कर सकते। ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट में लिख दिया जाएगा कि हर महीने की 15 तारीख के को एक, एक आपके पास ऑप्शन रहेगा कि आप एक्सरसाइज कर सकते हो। मन से लिखा हूं 15 तारीख, बोले जैसे इस महीने तीन महीने का ऑप्शन है, बोले यहाँ पंद्रह एक बार चेक कर लो, चाहो तो ऑप्शन एक्सरसाइज कर लीजिए। फिर यहाँ नहीं कर पाए तो फिर बीच में कभी नहीं कर सकते, फिर पंद्रह मार्च को देखना, और उसके बाद पंद्रह अप्रैल तीस अप्रैल को तो वैसे भी कर सकते हैं। मान लो आज, ठीक है सर समझ में आ गया, फर्स्ट फैब है उस हिसाब से। तो सर बरमूडा ऑप्शन क्या है? कुछ नहीं है भाई, अमेरिकन ऑप्शन की ही तरह है, लेकिन अमेरिकन ऑप्शन कभी भी कर सकते हैं, ये एक सर्टेन डेट को कर सकते। देखिए बरमूडा ऑप्शन में क्या लिखा, exercise is restricted to a certain date or on maturity. ठीक है, पढ़ लोगे मुझे ऐसा लगा। तो यहाँ तीन ऑप्शन कौन कौन से, look back, minimum maximum price को एक्सरसाइज प्राइस मान लेंगे, ठीक है। एशियन, एशियन ऑप्शन में सर लास्ट में जो इस, अ, हमारा स्टॉक का प्राइस है ना उस पर डिपेंड नहीं करता पे ऑफ, एवरेज प्राइस पर डिपेंड करता, ठीक है। बरमूडा सर अमेरिकन ऑप्शन की ही तरह है, लेकिन वो बीच में एक्सरसाइज कर सकते एक सर्टेन डेट को, या तो करोगे उसके आगे पीछे नहीं कर सकते। और तीन है क्या सर? यस, और तीन। Binary options, basket option and spread option. ये भगवान कित कैसे याद रहेगा, ऑप्शन ही तो बड़ी मुश्किल से याद रहता है, कोई बात नहीं याद आ जाएगा। सर बाइनरी ऑप्शन क्या होता है? बाइनरी ऑप्शन एक सर्टन इवेंट अगर हैपन हो जाता, सर्टन इवेंट अगर कोई घटना घटित हो गई जो आप बोल रहे हो तो ऑप्शन एक्सरसाइज होगा। सपोज एग्जांपल बारिश, और एक फिक्स अमाउंट होता है। अगर मैं सामने वाले से कहता कि चलो जी प्रीमियम ले लो मुझसे, कल बारिश होगी, अगर बारिश हो गई तो फिक्स मिलेगा मुझे, फिक्स पहले से पाँच सौ रुपये दे देना, अगर बारिश नहीं हुई तो प्रीमियम गया। एक वेदर डेरिवेटिव की बात कर रहे हो, हाँ ऐसा समझ लीजिए, इसी को बाइनरी ऑप्शन बोलते हैं। मैं स्टॉक प्राइस से समझाने की कोशिश कर, आज का प्राइस कितना है सर? पाँच सौ पचास। अब ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट में लिख दिया गया अगर प्राइस पाँच सौ साठ से ऊपर जाएगा, एक इवेंट, तो हमको अस्सी रुपए मिल जाएगी, नहीं तो कुछ नहीं मिलेगा। पाँच सौ साठ से ऊपर जाएगा तो हमें ये फिक्स अमाउंट है सर, हाँ ये फिक्स है, तो अस्सी रुपए मिल जाएगा। ठीक, सोचिए सर शेयर का प्राइस चार सौ सत्तर हो गया है, जीरो। सर शेयर का प्राइस पाँच सौ पचास हो गया है, जीरो। पाँच सौ साठ से ऊपर जाएगा तो मिलेगा। सर शेयर का प्राइस पाँच सौ सत्तर हुआ तो अस्सी रुपए मिलेगा। सर शेयर का प्राइस छह सौ दस हुआ तो भी अस्सी मिलेगा। अच्छा सर, सर शेयर का प्राइस आठ सौ हो गया तो भी अस्सी रुपए मिलेगा। मतलब एक लिमिट है, पाँच सौ साठ से ऊपर गया तो अस्सी मिलेगा और नीचे गया पाँच सौ तो जीरो। एक fix amount, this is binary option. ऐसा आपके इंस्टीट्यूट में लिखा है, मैं वही लैंग्वेज यूज कर रहा हूँ जो आईसीएआई ने लिखा हुआ है।
तो बाइनरी ऑप्शन कहाँ गया भाई? तो लुक बैक से पहले हो, बरमूडा हो गया, तो बाइनरी चल रहा। Pay off shall be pre decided amount, pre decided amount जो कि मैंने कितना रुपए बोला है, 80 ये 500 ये जो भी हो सकता है। और कब होगा ये एक्सरसाइज? जब एक स्पेसिफिक इवेंट हैपन हो जाता है, कोई घटना घटित हो जाती है, तब ऑप्शन एक्सरसाइज होगा। एग्जाम्पल के तौर पे मैंने बारिश बताया है, ठीक है, ओके सर। दूसरा उसके बाद कौन सा है? बास्केट ऑप्शन। तो बास्केट ऑप्शन कौन सा? अब सुनना ध्यान से, हालांकि ये स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू होता नहीं है, पर मन से लिख रहा हूं स्टॉक एक्सचेंज। स्टॉक एक्सचेंज से मैं ये कह रहा हूं कि सुनो ना यार, रिलायंस के शेयर का प्राइस बढ़ने वाला तो कॉल खरीद लो। बोले नहीं, रिलायंस भी है मेरे पास, टीसीएस भी है और विप्रो भी है, और उसका स्टॉक्स है और वेटेड एवरेज किया तो टोटल 6 लाख रुपए है। एक बास्केट, एक पोर्टफोलियो है, 6 लाख रुपए, ठीक है सर। बास्केट मतलब यार पोर्टफोलियो पे तो आप निफ्टी पे भी तो ऑप्शन खरीद सकते हो। मैं निफ्टी तो, निफ्टी तो पूरे मार्केट पे होता, मैं कहता हूँ मेरे पास पोर्टफोलियो में क्या है। बोले मेरे पास पोर्टफोलियो में 6 लाख रुपए, जिसमें रिलायंस है, टीसीएस है, विप्रो है, और मैं कॉल ऑप्शन खरीदना चाहता हूं कि मेरा पोर्टफोलियो बढ़ेगा। इस बार एक स्टॉक पे नहीं, पूरे पोर्टफोलियो पे शर्त लगा रहा हूं, पूरे पोर्टफोलियो पे लॉटरी की टिकट खरीद रहा हूं। एक्सरसाइज प्राइस 6 लाख नहीं, कुछ और हो सकता, मान लो छह लाख दस हजार। That's it. Basket option कुछ नहीं है भाई। जहां आप नॉर्मल ऑप्शन में आप एक शेयर पे बैटिंग करते थे, यहां पूरे एक पोर्टफोलियो पे कर रहे हैं, प्रीमियम जाएगा उसके हिसाब से। Okay sir, this is basket option. अगला वाला भी पढ़ लेते हैं और खत्म करते हैं कहानी। स्प्रेड ऑप्शन, सर ये क्या है, सुनना ध्यान से। राम, ठीक है, उसने देखा आज एच डी एफ सी के शेयर का प्राइस क्या चल रहा है, बोले 1440 रुपए, और आई सी आई सी आई का क्या हाल है, बोले 1010। इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना, बोले 430 रुपए। कौन सी बैंक ज्यादा स्ट्रांग दिख रही है सर? H D F C. आपको क्या लगता है ये जो डिफरेंस है, ये जो डिफरेंस है आगे बढ़ेगा कि कम होगा? सर हमको ऐसा लग रहा है एच डी एफ सी तो और बढ़ेगा, L I C well I C भी इन्वेस्ट कर रहा है, एच डी एफ सी और बढ़ेगा हमको ऐसा लग रहा है, मैं मार्केट की बात नहीं कर रहा। और आई सी आई सी आई और गिरेगा, देख लेना। तो मतलब क्या ये डिफरेंस बढ़ेगा? यस। तो चलो ना यार, इस डिफरेंस पे हम ऑप्शन खरीदते हैं, ये डिफरेंस बढ़ेगा, तो कौन सा ऑप्शन खरीद लेंगे? Call option.
और अगर हमको ऐसा लग रहा है कि नहीं एचडीएफसी बहुत बढ़ गया है, अब ये गिरेगा और आईसीआईसीआई मतलब सर ये डिफरेंस कम हो जाएगा, तो पुट ऑप्शन, मतलब इस बार जो स्प्रेड जो डिफरेंस है ना उस पर बैटिंग कर रहा है, उसको कौन सा ऑप्शन बोलते हैं, स्प्रेड ऑप्शन। बहुत सारी कहानी बता सकता हूँ इस पे, बहुत सारा कुछ नहीं बताना चाहता, जो काम का थियरी ही आएगा। ओके, तो कौन कौन सा ऑप्शन है, नाइन नौ टाइप के ऑप्शंस हैं, एक बार रिवाइज करें और फिर इस टॉपिक को खत्म करें, तो फिर सीडीओ वगैरह पढ़ना, सीडीएस क्रेडिट डिफॉल्ट स्वैप वगैरह पढ़ेंगे। वेदर डेरिवेटिव और इलेक्ट्रिसिटी डेरिवेटिव बहुत ही सिंपल है यार, बहुत ही सिंपल, ठीक है। तो ये थोड़ा सा था टेक्निकल जो डिस्कस कर रहा हूँ। पहला क्या पढ़ा था सर, पहला टाइप्स ऑफ ऑप्शन ही आएँगे, टाइप्स ऑफ एग्जॉटिक ऑप्शन। पहला क्या पढ़ा था सर, पहला हम लोगों ने पढ़ा था, हाँ सर पहला पढ़ा था हमने बैरियर ऑप्शन, मतलब एक्टिवेटेड, ठीक है, एक्टिवेट बोलूंगा तो समझ में आ जाएगा। दूसरा था चूसर ऑप्शन, मतलब कॉल और पुट डिसाइड करना कुछ समय पर, कॉल या पुट, ओके। तीसरा क्या पढ़ा था सर, कंपाउंड ऑप्शन, मतलब ऑप्शन ऑन ऑप्शन। उसके बाद क्या पढ़ा था सर, उसके बाद पढ़ा था हमने शायद बाइनरी ऑप्शन, नहीं बाइनरी ऑप्शन नहीं पढ़ा था सर। उसके बाद हम कंफ्यूज हो गए थे वैसा वाला option, look back option sir, उसमें एक्सरसाइज प्राइस डिसाइड नहीं होता, यस लास्ट में डिसाइड करना होता कि हमें कॉल या पुट, और डिपेंड करता मैक्सिमम और मिनिमम एक्सरसाइज प्राइस पे। और इसी के जैसा कौन सा एशियन ऑप्शन, जिसमें स्टॉक का प्राइस हम जो दिया लास्ट वाला वो नहीं लेते, एवरेज प्राइस लेते, जैसे एशियन ऑप्शन, ओके सर। उसके बाद सर बरमूडा ऑप्शन पढ़ा था, अमेरिकन ऑप्शन की तरह, पर बीच बीच में एक्सरसाइज हो सकता एक पर्टिकुलर डेट को ही, ठीक है सर। फिर आगे आए तो बाइनरी ऑप्शन पढ़े, एक स्पेसिफिक इवेंट होगा तो पे ऑफ मिलेगा, नहीं तो नहीं मिलेगा, ठीक है। उसके बाद पढ़ा बास्केट ऑप्शन, बास्केट तो समझ गया, पोर्टफोलियो, पोर्टफोलियो पे शर्त। और उसके बाद पढ़ा स्प्रेड ऑप्शन, तो स्प्रेड पर शर्त, दैट्स इट। तो ये खत्म हुआ हमारा एग्जॉटिक ऑप्शन। मेरे ख्याल से लिख लोगे जितना मैंने समझाया है, और क्योंकि मैं बहुत सारा टाइम आपका बर्बाद नहीं कर सकता, तो अब जो बात करेंगे, हमारा जो थियरी चल रहा था वो थियरी क्या चल रहा था सर, थियरी चल रहा था डिफर, ये तो लिख दोगे, थियरी चल रहा था सर, एग्जॉटिक ऑप्शन हो गया। अब बात करेंगे सीडीएस वगैरह पे, फिर वेदर, इलेक्ट्रिसिटी, बस खत्म हो जाएगा। इसमें टाइम नहीं लगेगा, इसमें टाइम लगेगा थोड़ा सा सीडीओ और सीडीएस समझाने में, बाकी टाइम लगेगा। चले अगले थियरी पे। यस सर।